नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र, Mishra Sanskrit Prabodh इस चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग shishupal vadh को पढ़ रहे हैं। पहले हम लोगों ने सोलह श्लोक पढ़ लिए हैं। इसमें कवि वर्णन कर रहा है श्री कृष्ण जी के नारद पूजन से प्रसन्न होने की बात, अर्थात श्री कृष्ण जी नारद का पूजा करके खुश हो रहे हैं। ये नहीं कि हमारे घर में कोई क्या आ गया, माने एक भार बोझा आ गया है जिसको ढोना पड़ रहा है, ऐसी बात नहीं है।
अतिथि आ गया।
एक महानुभाव आए हैं, महान प्रभाव वाले संत आए हैं, बड़े सौभाग्य से संत के दर्शन हुए हैं, उनको पूजा करके अपने बस में कर लो, ऐसा लोग चाहते हैं। बात समझ में कि नहीं?
हाँ जी।
तो यही बात बता रहे हैं अर्थांतर न्यास अलंकार के द्वारा। किस अलंकार के द्वारा?
अर्थांतर न्यास अलंकार के द्वारा।
ये ध्यान देना है। विधाय, विधाय यानी कि करके, तस्य नारदस्य अपचितिम पूजा को, प्रसेदुषः, प्रसेदुषः यानी कि प्रसन्न, ये प्रसेदुषः नारद का विशेषण है, यानी कि प्रसन्न कौन हुआ? नारद। तस्य यानी कि नारदस्य, अपचितिम माने पूजा को, विधाय यानी करके, और प्रकामम माने बहुत ज्यादा, अप्रियत यानी कि प्रसन्न हुए, यज्ञनाम प्रियः, यज्ञनाम यानी कि याग करने वाले यजमानों के प्रिय यानी श्री कृष्ण जी। प्रसेदुषः यानी कि प्रसन्न, तस्य यानी नारद के, अपचितिम माने पूजा को, विधाय माने करके, प्रकामम माने खूब अच्छा, अच्छे से मतलब बहुत ज्यादा, अप्रियत माने प्रसन्न हुए, यज्ञनाम प्रिय यानी कि यज, यज्ञनाम यानी याग करने वालों के प्रिय यानी कि श्री कृष्ण जी।
कृष्ण।
क्यों प्रसन्न हुए? क्योंकि ग्रहीतुम आर्यान, आर्यान का मतलब है आर्यों को, गृहीतुम माने पकड़ने के लिए, <laughs> अपने बस में करने के लिए, किसके द्वारा?
हम्म,
परिचर्या के द्वारा, पूजा के द्वारा।
पूजा के
मुहुः माने बार बार, अर्थिनः का मतलब है चाहते हैं, कौन? महानुभावाः, जो महानुभाव लोग होते हैं। तो श्री कृष्ण जी महानुभाव हैं, मनीषी हैं, ही माने क्योंकि, नितांतम माने बहुत ज़्यादा, अर्थिनः माने इच्छुक होते हैं, मुहुः माने बार बार, परिचर्या माने सेवा करके, आर्यान माने श्रेष्ठों को, गृहीतुम माने अपने वश में करने के लिए। बात समझ में आई कि नहीं? माने कि यज्ञनाम प्रियः माने कि विधिपूर्वक यज्ञ करने वालों को जो प्रिय यानी कि श्री कृष्ण जी, प्रसेदुतस्य प्रसन्न चित्त उन महर्षि की अपचितिम विधाय माने पूजा करके प्रकामम अप्रिय तो अत्यंत प्रसन्न हुए। ही माने क्योंकि महानुभावाः क्योंकि महानुभाव लोग आर्यान आर्यान यानी पूज्य जनों को मुहुः बार बार सेवा के द्वारा, बार बार सेवा के द्वारा, बात समझ में कि नहीं, परिचर्या माने की परिचर्या के द्वारा, मुहुः माने बार बार गृहीतुम माने वशीभूत करने के लिए नितांतम माने अत्यंत अर्थिनः भवन्ति, यानी कि इच्छुक होते हैं।
हैं।
बात समझ में कि नहीं?
जी।
तो यहाँ पर कौन सा अलंकार है भाई साहब? और न्यास अलंकार है।
अर्थांतरण
ये चीज़ इन्होंने अर्थांतरम निश्चित इस शब्द से दिखाया है।
हम्म।
महानुभाव यानी कि महात्मा लोग, आर्यान यानी पूज्यों को, परिचर्या यानी कि पूजा करके, और अपचिति का मतलब भी पूजा होता है।
पूजा करके पूजा होता है।
बात समझ में है कि नहीं? यजवान किसे कहते हैं? विधिना इष्टवंतः, जो विधि पूर्वक विधि पूर्वक यज्ञ को जो करते हैं।
विधिना यज्ञ कुर्वन्तः। हाँ।
बात समझ में है कि नहीं? और विधाय माने विशेष रूप से मन, वाणी और शरीर से, कर्म से तत्पर हो करके पूजा की।
हम्म।
बात समझ में है कि नहीं? चलिए
ठीक है।
अब बता रहे हैं कि महर्षि नारद ने कमंडलू में, जो उनके कमंडल में जल रखा था, उस जल को हरि के मस्तक पर छिड़का और हरि ने उसे नम्रता से अपने मूर्धा को झुका करके, सिर को झुका करके उस जल को ग्रहण किया।
नत करके
बात समझ में है कि नहीं? इसी बात को बता रहे हैं। अशेष तीर्थोपहृताः कमंडलोर निधाय पाणा वृषिणाभ्युदीरिताः अघौघ विध्वंस विधौ पटीयसीर् न तेन मूर्ध्ना हरिरग्रहीदपः। देखिए इस बात को आप लोग समझ लीजिए। अशेष तीर्थोपहृताः, अशेष मतलब होता है संपूर्ण, शेष माने बचा हुआ, अशेष माने न बचा हुआ, संपूर्ण तीर्थों से तीर्थ किसे कहते हैं?
न बचा हुआ।
जो तारते हैं, तरणात् तीर्थत्वम माने जो तारने के कारण, संसार सागर रूपी भवबाधा से तारने के कारण, जिनको तारने के कारण तीर्थ कहा जाता है। बात समझ में कि नहीं? तो ऐसे तीर्थों से उपहृत माने लाई हुई कमंडलो, कमंडलू से निकाल करके पाणौ माने हस्ते हाथ में निधाय माने लेकर ऋषिणा, पाणौ प्लस ऋषिणा, पाणा ऋषिणा, औ को आब हुआ है, अपने हाथ में लेकर के ऋषिणा यानी कि ऋषि के द्वारा, नारद के द्वारा।
स्वकीयम हस्ते। द्वारा।
अभ्युदीरिता का मतलब है छिड़क दी गई, कहां पर? हरि के ऊपर। तो उसको हरि ने क्या किया? ये कौन छिड़क दी गई भाई साहब? अपह, अपह माने जलानी, जलों को। और वो अपह माने जलानी, जल कैसे हैं? पटीयसी, अत्यंत चतुर हैं, निपुण हैं। किस बात में? अघौघ विध्वंस विधौ, अघ कहते हैं पाप को, उसके ओघ यानी समुदाय को, विध्वंस माने नष्ट करने में, उस नष्ट करने की विधि में, अघ माने पापों के ओघ यानी समुदाय को, विध्वंस यानी नष्ट करने की विधि में जो पटीयसी ही अत्यंत निपुण है, ऐसी अपह यानी कि जल को हरि ही हरि ने अग्रहीत माने ग्रहण किया, नतेन मूर्धना झुके हुए सिर से।
जल। हम्म।
बात समझ में आई कि नहीं? तो यहाँ ऋषिणा यानी कि नारदेन और हरि ने यहाँ पर जल को अपने मूर्धा को झुका करके ग्रहण किया और जल में ही पटीयसी ही विशेषण है। पटीयसी यानी कि निपुण किसमें? अघ के समुदाय यानी पाप के समुदाय के विध्वंस की विधि में। और वो जल कहाँ से लाया गया था? संपूर्ण तीर्थों से उपहृत किया गया था।
हम्म। निखिल तीर्थेभ्यः।
बात समझ में आई कि नहीं?
निखिल तीर्थेभ्यः।
हम्म अखिल यानी देखो खिल मतलब भी अवयव होता है और निखिल यानी कि संपूर्ण, अशेष तीर्थोपहृता, समस्त तीर्थों से लाए हुए।
हम्म। संपूर्ण। यानी कुछ कोई तीर्थ छूटा नहीं है सब तीर्थ का है।
हम्म कमंडलू से अब नारद जी हैं, इधर उधर भटकते रहते हैं तो सबसे भर लिए अपना। चलिए, पाणों माने अपने हाथ में निधाय माने रख करके और ऋषिणा यानी महर्षि के द्वारा छिड़के हुए, अभ्युदयता माने छिड़के हुए और अघौघ विध्वंस विधौ पटीयसी यानी कि पाप समूह को नष्ट करने में पूर्ण समर्थ पटीयसी ही चतुर निपुण अपह मने जल को हरि ही हरि ने नतेन मूर्धना यानी कि नम्र मस्तक माने कि झुके हुए अपने मस्तक से ग्रहण किया।
करके। अच्छा। किया।
बात समझ में आई कि नहीं? चलिए तो इसके साथ ही हम लोग अगले श्लोक में अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।